स्वागत है आप सबका मेरे यूट्यूब चैनल पे। मैं हूं Manisha Kaushik and I am an astro tarot expert. और आज हम बात करने वाले हैं ड्रीम्स की, जो आप में से ही किसी एक व्यूअर ने लिखा है कि सपने में ईश्वर का देखना, भगवान की मूर्ति देखना का मतलब क्या होता है। तो आज हम उसी बारे में चर्चा कर रहे हैं कि भगवान को देखना का मतलब क्या है। बहुत बार जब भी मैं कहती हूँ कि आप मुझे अपना सवाल लिख के भेज रहे हैं या अपने सपने के बारे में लिख के भेज रहे हैं, तो थोड़े और डिटेल ज़रूर लिखा लिखा कीजिए, क्योंकि अगर आपका, मेरे बहुत बार मेरे भी मुझे भी सपने ऐसे आते थे कि जब मैं देखती थी कि मैं ईश्वर से शायद बातें कर रही हूँ, कि मेरे सामने वही मूर्ति है जिसकी मैं पूजा करती हूँ, वो साक्षात रूप में है और मैं उनसे अपनी दिल की बात कह रही हूँ। पॉइंट वन। या फिर होता है कि जैसे अब गणपति विसर्जन का समय चल रहा है तो लोग विसर्जित करते हुए वो मूर्तियों को खुद को देखते हैं, तो एक्चुअली आपने ईश्वर को तो देखा, भगवान को तो देखा, पर किस रूप में देखा, आप उनके साथ क्या कर रहे थे, वो बहुत इंपॉर्टेंट है सपने को एनालाइज करने के लिए। जहाँ तक रही बात कि भगवान को देखने का मतलब क्या है, तो ईश्वर जो है वो actually that's a call for your awakening, यानी कि आपकी स्पिरिचुअलिटी की ओर ध्यान को बढ़ाने को, मेडिटेशन पर फोकस करने के लिए ऐसे सपने जो हैं वो ज़्यादातर आते हैं। जब आप थोड़े से परेशान चल रहे हों, जैसे मैंने आपको कहा कि मैं खुद को जो है वो भगवान से मैंने बातें करते हुए कभी देखा हो, वो आपने भी देखा हो सकता है, तो उसका मतलब तब ये होता है कि हम कुछ परेशानी से गुजर रहे हैं, जो हम कुछ बातें किसी से करना चाहते हैं पर हमें वो राइट सोर्स नहीं मिल पा रहा जो सिर्फ हमें सुने, क्योंकि आंसर जो है ना वो शायद अंदर है, हम चाहते हैं, हमें पता है कि ये मैं, मेरा स्टेप जो है वो ये होने वाला है, लेकिन वो सही है या नहीं, वो हिम्मत, वो कॉन्फिडेंस नहीं आ पाता। तब भी ऐसे सपने जो हैं वो आते हैं। और आप देखिए ऐसे सपने आने के बाद अचानक से वो कॉन्फिडेंस आ जाता है कि I am whatever I am doing in my life is right और मुझे ये डिसीजन लेना है, this is the next step that I want to move on to. तो अगर आपके सपने में भी भगवान आते हैं ना, तो take it as a positive signal, because वो भगवान जो है ना वो आपकी लाइफ में बहुत सारा कॉन्फिडेंस लेके आ रहे हैं। स्टे इन टच और सपना अगली बार थोड़ा और डिटेल में लिखिए, मज़ा आएगा एनालाइज करने में। Take care, bye bye.